अचार तो आप हर साल बनाते होंगे और हर साल खाते भी होंगे, लेकिन आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पंजाबी स्टाइल आम का अचार की रेसिपी। इस अचार को आप बना के एक साल तक स्टोर कर सकते हैं और बहुत ही मज़ेदार बनती है ये अचार। एक बार इस साल मेरे कहने पे इस तरीके से आम के अचार को एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आम का अचार बनाने के लिए ये मैंने आम लिया है। आम को मैंने पहले अच्छे से धो लिया है, फिर एक सूखे कपड़े से साफ कर लिया है। आम को, आम में पानी नहीं रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, तभी आम ज़्यादा दिन तक स्टोर रह पाएंगे और आम अच्छे बनेंगे। तो आम के पहले ऊपर वाले हिस्से को इस तरह कट कर देते हैं। तो ये देखिए सारे हिस्से को मैंने कट कर लिया है। अब एक चॉपिंग बोर्ड ले लेंगे, इसमें हम आम को छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लेंगे। तो आम को हमें ना ही ज़्यादा छोटा करना है और ना ही ज़्यादा बड़ा करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा बड़े टुकड़े में कट कर दीजिएगा तो आम को सूखने में थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा। और कभी होता ये है ना कि अगर आप किसी को आम खाने के लिए देते हैं तो ज़्यादा बड़ा खा नहीं पाते हैं, तो लास्ट में वो वेस्ट हो जाते हैं। तो छोटे टुकड़े में कट कीजिएगा तो आम ज़्यादा वेस्ट भी नहीं होंगे। तो ये देखिए आम के मैं इतने छोटे-छोटे टुकड़े कर रही हूँ, ये बिल्कुल परफेक्ट है और बहुत ही अच्छी गल के बन के तैयार हो जाती है। तो ये आम को इस तरह हम कट करके तैयार कर लेंगे। आप इसमें गुठली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो मैं इसमें गुठली नहीं डाल रही हूँ। तो ये देखिए आम को काट कर एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। प्लेट को भी मैंने अच्छे से साफ करके धो के सूखा कर लिया है। तो सारे आम को मैंने कट कर लिया है। तो अच्छे से प्लेट में फैला देंगे और इसे हम धूप में चार से पाँच घंटे के लिए रख देंगे। चार से पाँच घंटे में बहुत अच्छे से आम सूख जाएगी। तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो एक ग्राइंडिंग जार में एक बड़ा चम्मच सरसों ले लेंगे, एक बड़ा चम्मच सौंफ ले लेंगे। सौंफ बहुत ज़रूरी है, सौंफ से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फिर इसमें हम Methi के दाने डाल देंगे एक छोटी चम्मच और इन सबको दरदरा पीस लेंगे। मिक्सी को चलाएं, फिर बंद करें, फिर चलाएं, फिर बंद करें। इस तरह दो तीन बार कीजिएगा तो इस तरह देखिए दरदरा पीस के तैयार हो जाएगी। तो अब हम एक सर्विंग बाउल ले लेंगे, इसमें हम सारे मसाले को डाल देंगे जो हमने ग्राइंड करके रखा है। फिर इसमें हम एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो आम के अचार में हल्का सा नमक थोड़ा ज़्यादा ही रहता है तो अचार खाने में अच्छा लगता है, तो नमक मैं हल्का सा ज़्यादा ही इस्तेमाल कर रही हूँ। तो दो चम्मच नमक डाल देंगे। तो सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम ऑयल डालेंगे। तो मैं सरसों का तेल, कच्चा सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। तो एक चौथाई कप सरसों का तेल डाल देंगे इसमें। पहले हम सरसों के तेल को सारे मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो सरसों को तेल को पहले अच्छे से गर्म कर ले धुआं निकलने तक, फिर उसे ठंडा कर लें, फिर मसालों में मिक्स कर सकते हैं। लेकिन मैं गर्म करके नहीं, डायरेक्ट इसी तरह डाल रही हूँ।
ये देखिए, पाँच से छः घंटे हो गए हैं, आम भी काफ़ी अच्छे से सूख चुकी है, देख सकते हैं। जितना आम था उसकी क्वांटिटी भी कम हो चुकी है। तो पहले आम को अच्छे से मसालों में मिक्स कर देंगे। तो सारे आम को डाल देते हैं मसालों में और मसालों में हमें अच्छे से कोट कर लेना है। तो स्पून से या फिर हाथों से अच्छे से मसालों को कोट कर लें आम में। तो ये देखिए, इसी तरह चलाते हुए मैं हाथों से कर रही हूँ क्योंकि स्पून से अच्छे से मिल मिल नहीं रहे हैं। तो हाथों से चलाते हुए सारे आम में मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें कोट कर लेना है। तो अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लिया मैंने। ये देखिए, तो अब हम क्या करेंगे, एक स्पून में ऑयल गरम करेंगे, टू टेबल स्पून ऑयल को अच्छे से धुआँ निकलने तक गर्म हो जाने देंगे। फिर इसमें हम हींग डाल देंगे। हींग जब अच्छे से पक जाए फिर हम आम के ऊपर डाल देंगे और इसे हाथों से नहीं मिक्स करेंगे क्योंकि ऑयल गर्म है, तो स्पून के सहायता से मिक्स कर देंगे। और ये हमारा आम तैयार हो चुका है। तो जार में डाल देते हैं। आप जो अचार वाली बरनी आती है ना, उसमें भी डाल सकते हैं या फिर कांच के बाउल में डाल सकते हैं। तो सारे अचार को अच्छे से एक जार में डाल देंगे। तो ये देखिए, जिस जार में आप अचार को डालें, ध्यान रखिएगा वो अचार बिल, वो जार बिल्कुल सूखा हो, उसमें कोई पानी ना हो। फिर ऊपर से ऑयल डाल देंगे ताकि अचार जब हमारे गले तो ऑयल ऊपर तक आ जाए और ऑयल डालिएगा तभी अचार ज़्यादा अच्छे से गलेंगे और ज़्यादा दिन तक स्टोर रहेंगे। तो ये देखिए, अचार तैयार हो चुका है। तो ढक्कन बंद करके इसे आप तीन से चार दिन तक धूप में रखें। जब धूप निकले तब बाहर रखें और अचार हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। और तीन से चार दिन में आप इसे खा भी सकते हैं। और ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सी पंजाबी स्टाइल आम का अचार बनके तैयार हो चुका है। आप इस साल इस आम के अचार को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो जाइए फटाफट इस साल इस मज़ेदार सी आम की रेसिपी को घर में बनाइए और सालों साल एंजॉय कीजिए।